प्रेम प्रसंग के मामले में 26 वर्षय शादी शुदा युवक ने लगाई फासी धनबास सदर थाना शेत्र के तेली पड़ा निवासी 26 वर्षय मुकेश मोदक ने अपने पंखे से लटक कर आत्मात्या कर ली मृतक पेशे से कैटरिंग का काम करता था स्थानी ये लोगों की माने तो शादी शुदा होने के बावजूद मृतक का किसी दूसरी महिला से प्रेम प्रसंग था जिसको लेकर हमेशा परिवार में विवाद होता रहता था कल भी देर रात घर में जगडा हुआ था जिसके बाद आज सुभा मुकेश मोदक ने पंखे के सारे फांसी लगा कर आत्मात्या कर ली स्थानी लोगों की सुचना पर पुलिस ने शेव को कबजे में लेकर शाहिद मिर्मल मातो मेमोरियल अस्पताल भेज दिया घटना के बाद परिजनों का रो रोकर बुरा हाल है मुरितक के चार वर्ष की एक बच्ची भी है यहां मुकेश मोदक जी का आज आत्मात्या कर लिए सुचाइडल हैंगिंग है तो कुछ बिवाद था घरेलू साधी बियाकों लेकर के बिवाहित हैं पहले से एक बच्ची भी है छे-साथ साल की कुछ बाहिवाब के जीज साधी लगा है पता नहीं लेकिन यह विसे आरा कि फ़े OHC मामला था महला के लोग दूनी सब लोर जानते है इस बात को कि मैंद्धे कि कि अपकिस करण से फासी लगा है अका इसाथ अब अनकी है उनकी बेहन हैं उनकी बेटी है उनकी उनके साथ में रहते है तो यह नहीं से उनका डिटेल हम यहां किसी को पता निए किनके साथ क्या है बागी जांच में घर आएगा तो आएगा रहे एक जांच में लगई ने हैं यहां कि बड़ा आधि अभी बदा चला कि अभी पता जाए लोग वादर पहले तुवज़ नहीं पता है नोचाद नोचानु बजे ला मुकेश नाम है घर में और इनके पातनी है और परिवार भाई हो जए रहा है अब तो प्रभुजी प्योव फूड आ गया है धनबाद में मिठाई नमकीन चाट साथ इंडियन चाइनी से लेकर साथ विक भोजन तक सब मिलेगा प्रभुजी प्योव फूड चलो कुछ प्योव खाते हैं प्रभुजी प्योव फूड अब आ गया है में को मोड़ आ गया है